ओम नमस्षिवाए तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज दिन शुक्रवार है और मैं राजस्थान में हूँ इस तमें तो मेरे मन में आये क्यों आज मैं आपको एक ऐसा मुहिनी का गुप्त ताबीज दे दूँ जो कि किसी को भी पलग जपकते ही आपके अनुकूल कर देगा ये बहुत ही पुराना प्राचीन यंत्र है जो कि मैं इंद्रिजाल से ले रहा हूँ और एक बार आपने ये यंत्र सटीक बना लिया तो उसके बाद आप सर्वजन मोहन करने में निपुण हो जाएंगे इस यंत्र को आपको रविवार या शुक्रवार के दिन बनाना है बनाने के बाद आपको बुद्धवार को ये धारन कर लेना है इस यंत्र को अगर आप बनाना चाहते हैं किसी को आकरशित करना चाहते हैं तो आपको सात्विक भूजन करना होगा एक महिने तक इसमें मास मदिरा का सेवन वर्जित है भूल कर भी मास मदिरा इस दोरा ना खाए एक तालिस दिनों की ये साधना है एक तालिस दिनों तक आपको सात्विक रहना है किसी भी तरह का मादक परदाथ आपको ग्रहन नहीं करना है और इस यंत्र को जब बनाएं तो ब्रह्मचर्य का पालन करें और इस यंत्र को या तो रविवार को बनाएं या शुक्रवार को बनाएं यंत्र मैं आपको बता दूँ आपको एक rectangle बनाना है और उसके उपर लिखना है हरीम, हरीम, हरीम तीन बार हरीम लिखना है उसके उपर तीन बार हरीम लिखना है उसके नीचे हरीम, हरीम, हरीम और जो बीच का portion है वहाँ पर आपको लिखना है रीम, ओम, तेवदत, रीम ये यंत्र निर्मान करना है आपको अनार की कलम से गोरोचन से अनार की कलम और गोरोचन इन दोनों का मिश्रन होना चाहिए आप अनार की कलम से गोरोचन की शाही से इस यंत्र का निर्मान करेंगे इसके बाद बुद्धवार को जो भी आपके इश्च देव हों जो भी आपके कुल देवता हों उनसे आगरह कीजिएगा कि ये जो यंत्र है इसको सिध्धी परदान करें और इसको धारण कर लीजिएगा इसके बाद जो जहां पर भी आप जाएंगे वहां पर सिर्फ आप ही का बोलबाला होगा आपने जो एक बार बात कह दी वो सर्व मानने होगी उसको कोई टाल नहीं पाएगा यह यंत्र आप बना सकते हैं यदि कोई दिक्कत परिशानी आए तो मुझे कॉल कीज़ेगा करर आपछि सेज़ाओए यदि कोई बना सकते हैं पार मुझे सकते हैं